जैश्टिमा का जैमाता कि आप सभी को आज मैं अपना नया टॉटिक लेके आई हूँ महरानी से आप सभी की मंगल कामना के लिए दुआ करती हूँ आज मैं आप लोगों को यह बताना показ थी कि सभी जो बहती करते हैं बहुतसे लोग बहुतसे लोग यहां में दर्वार में भी आते हैं और वहमेश्य केहते कि हम भी वात करना चाहते हैं देविदेवत छॉआ करता हुएbels्ट ट्रहत आया है कि हमने भी संवary ह gou є हम्सोचते हैं कि मातरा रानी हमारे सिर पर खेले आप अव जवाब तो तो मैं उनका कोई जवाब नहीं दे सकती और यह सब चीज़े देखो यह एक परनॉर्मल वार्ड है ठीक है यह पुरव जन्म के करम लगा लो या आप लोग इतने महिंती हो महिनत करते हो जीवन में महिनत करें होगे बैठ होगे जाब करोगे संकल्प लोगे साधना करोगे त बैट कि नदे मैं नियुकर करने पढ़ते हैं तो आप सभी कहते हों कि हमें भी बात करनी होती है तो आपके इंदर जैजवाए है किसी चीज का यह आपके वह जज़वा है बिल्कुल भी परिशान नहीं होना चाहिए क्योंकि जीवन में आब बलिहारी उस दुख के जो नित नित प्रबु नाम जपाए उस दुख को साधर प्रणाम कीज़े कि हे प्रभु ये दुख बना ही रहे, ताकि हम आप रभु का गुनगान करते रहें, ठीक है, तो आपको इस चीज के लिए न, वोनी होना चाहिए, ठीक है न, तो आप सबी ये माने, तो होता क्या है, हो जाता है, सब के ऐसा कुछ नहीं है कि नहीं होता है, जिन्दगी में सब कुछ हो जात ऐसा कुछ आप लोगों को जाप करना पड़ता है, बहुत देर देर बैठना पड़ता है, बैठने के बाद आपको थोड़ा कम अध्यम लाइट, बिल्कु तिक ही लाइट ना हो, जाप करने के लिए कम लाइट में आपको बैठना होता है, बैठने के बाद जैसे ही आप आ फिर आपको थोड़ा सा वाइटनेस में लग जाएगा प्रकाश्ता दिखना शुरू हो जाता है फिर बिल्कुल आप अंतर मुख हो जाते हैं भगवान की भ्यक्ति में विलीन हो जाते हैं हलका साब कोई म्यूजिक लगा सकते हो अगर आपका ध्यान अच्छा लग जाता है आपके घर पे शोर कुल नहीं है तो आप डाडेक्ट भी कर सकते हो और फिर आपको जैसे हटेगा बिल्कुल साफ होएगा तो उसके बाद आपको थोड़ी आकृतियां दिखने लगती है वो जोट के दर्शन शुरू होने लगता है तो Charlie यहां पर थोड़ी होते हैं दो यहां पर ओड़ी है यहां सब्सक्छा कृतर्ण यो करते हैं मैं ध्यान करती हूं मुझे जोत नजरांग दिये फलाना नजराता धिमका नजराता मैं आप लोगों को बताती हूं कि जोत ही है लास्ट पॉइंट है समाध्धी की अवस्ता है जब जोत नजराती है और आपको मैं बताऊं कि जोत वोत है तो कुछ नजर ही नहीं आती है उसके बाद तो आप ऐसे अंतर मुख हो जाते हैं कि जमीन से भी आप उपर चले उट गया आपको पता ही नहीं चलता कि हमारा श्रीरिस्टम जमीन पर हम बैठे हैं हम गद्धी पर हैं हम यहां है कि हम कहां है हम अपनी वह अवस्था जबाब की आ जाती है उस टैम आं करें रारी क्योर करने हैं आपको इतनी दरद आई श्रीर में आपका श्रीर इतना खराब है और वो खराबी भी आपको Нेगटिविटी के कारण है और आपयर हम में जोत नजर आती है दिखो ना है करें हमें जोत नजर आती जोत तो यह वी वड़े बड़े साथकों को नजर नहीं आती है जोत एक लास्ठ पॉइंट होता है जब आपको ऊक़ सी जोत दिखने लगते जोत भीooh क्या हॉता है वह वी की क्या हूँ जोत बिलनकी के लिखता है औरond मेडिया में आकर के दिमाग आपका डाइवर्ट हो जाता है बहुत डाइवर्ट होता है मैं आपको सच बाद बताती हूं मुझे पांक चार-पां साल हुए मैंने पहले फेस्बुक जोईन की थी वही वही वजलाती है यूटूब में कोई नॉलेज की कोई बात होती थी ज्या में पर फिर जाई नहीं पाया ठीक है उस वजह से इतना डिस्टर वे इसके लिए आपका मन वी चलितनी होना चाहिए मन नहीं कागर हो एकर मैं का कैसे होता है जब आपका संपर्क बहुत कम लोगों से होता है में आप आ कर कि और ज्यादा होते हैं आप मैं YouTube में आई हूँ अब यह साधना नहां का मारक नहीं नहीं पाता लेकिन इन नहीं नहीं तो मैं हर थोड़े दीन बाद फ्लूरूरी स्घूनसरесь उही करके प्लस यह फ्री system हो प्रीकेि शुोर्व करके एपना पूरा मुझे इसमानतर रखा है उस चीज़ को, कटने नहीं देती, टूटने नहीं देती, टाइम टाइम पर कर लेती हूं, और जो मेरा सुबा शाम का नियम है, मैंने कहीं भी जाना हो, कहीं भी जाना हो, तो मेरा वो नियम पक्का है, वो मैंने करना ही करना है, तो आप लोगों ने ये करन बहुत पापी आत्मा हूं मेरे अंदर पता नहीं माता आगी कैसे आगी मैं तो कहते हूं कोई भी करो कितना कोई भी पापी करो बनेंगे ज़रूर भगती करने के लिए पहले तो अपने शरीर को पावरफुल बनाना पड़ता है योग आसमस है अच्छी आपकी हैल्थ हो नीची क्यों क्योंकि जब आप शक्तियों से संपरक सालते हो तो इनकी पावर होती है जोर होता है हलका फुलका आदमी कम इस वाला आदमी उर्जा के व गूमता है चकर आता है और उल्टियां सी आने लग जाती है ऐसे क्यों होता है धड़कन बढ़ जाती है गर्मी लगने लगती है सबसे बड़ा सिम्टम तो यह है कि इतनी गर्मी मैं जाब भी ना करूं ना अगर मैं अपनी गद्दी भरी धारन हो जो ना मुझे ऐसे लगन भी इसको अपनाएं और जिस तरह मैं आप लोगों को बोल रही हुँ तो बीच में फोन आ जाते न तो जिस तरह में आपको बता रही हूं कि करिए यह सब होता है लेकिन अपनी बॉड़ी को पहले सब चीज से अपने को करके रखिए अपना बैलंस बना करके रखिए हर चीज का अपना खाने का ध्यान रखिए पिने का ध्यान रखिए उर्जा बनाईए धीरे धीरे बनाईए सेंदी सेंदी ब आपको बाटती चली जा रही हूं जितनी आपकी समझ में आते हूं आप करिए अगर नहीं मेरी समझ क्या आते तो किसी से पूछ लीजिए या कहीं और सर्च करके देख लीजिए कुछ भी करिए पर ऐसे ना करिए ऐसे घंटों घंटों ना बैठिए गलत गलत हो जाता है और शरीर को पहले शुद्ध बनाईए भगवान को एंट्री अंदर देने से पहले आपके शरीर में कोई गंदगी नहीं रहने चाहिए उसके लिए आपको साधगों की अवशक्ता पड़ती है ठीक है तो आप सभी को आज ठंड थी काफी चब मैंने ये वीडियो बनाई थी त शरीर को मैंट जरूर करना को मैं जरूर करना आपके कमेंट का मैं वीड करती हूं जै माता की जैश्री महा काल आप स्वस्त रहें मस्त रहें जै माता की